Welcome back friends, आपका स्वागत है Learn n Grow में। आज वीडियो लेकर आए हैं Colon classification का एक और सॉल्व एग्जांपल डिटेल सॉल्यूशन के साथ। जो इस वीडियो पर पहली बार क्लिक कर रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो प्लेलिस्ट में जाकर Colon classification का पार्ट वन पार्ट टू ज़रूर देखें। वो डिटेल्ड वीडियोस हैं आपको समझने में। ये सारी सीरीज़ हैं सॉल्व एग्जाम्पल, अगर आपको आता है तो ये एग्जाम्पल आपके लिए बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगा। आप असाइनमेंट या एग्जामिनेशन में बेटर परफॉर्म कर पाएंगे। तो हम लोग जल्दी से शुरू करते हैं पहले की तरह। Classification scheme colon classification devise किया था डॉक्टर S R Ranganathan जी ने और फर्स्ट एडिशन 1933 में आया था। लेटेस्ट एडिशन अभी सेवन चल रहा है और वाइडली सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला एडिशन छठवां एडिशन है जो कि पब्लिश हुआ था सन 1960 में। तो हम अपने सभी वीडियो में जो भी एग्जाम्पल्स या फिर डिटेल सॉल्यूशन के साथ देते हैं वो सिक्स्थ एडिशन से ही लेकर देते हैं। और सिक्स्थ एडिशन की बुक आपको ऑफलाइन ऑनलाइन हर जगह अवेलेबल है, आप खरीद सकते हैं। और अगर बुक आपके साथ हो इस वीडियो को देखते समय तो आपके लिए बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। सिक्स्थ एडिशन जो है उसमें पार्ट वन डील करता है नियमों के साथ, रूल्स, और पार्ट टू शेड्यूल्स हैं जहाँ से कोड्स हमको मिलते हैं, और पार्ट थ्री है क्लासिक एंड सेक्रेड बुक्स के लिए। मेन क्लासेस पर एक बार नज़र डालें तो स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे ये जो स्क्रीनशॉट है ये आपको मेन क्लास को फाइंड आउट करने में हेल्प करता है। ये जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं Colon classification की वही इस वीडियो में रखी गई हैं, और कुछ चीज़ें हैं जो बार बार रिपीट होती हैं तो आपको, ताकि आपको कुछ याद भी रह जाएं। सबसे इंपॉर्टेंट बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है फंडामेंटल कैटेगरीज Colon classification में P M E S T, personality matter energy space time, जिनके इंडिकेटर डिजिट्स होते हैं कॉमा, सेमी कॉलन, कॉलन, डॉट और इन्वर्टेड कॉमा। इनका सिंबल होता है पी एम ई एस टी। और जिनको अभी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है वो please part one part two ज़रूर देखें, और जो समझ चुके हैं उनके लिए जस्ट एक क्विक रिवीजन है ये। फंडामेंटल कैटेगरीज को कैसे जानते हैं उसका डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है इस टेबल में, जैसे कि आप देख सकते हैं। Personality matter energy space time, ये फंडामेंटल कैटेगरीज हम बनाते हैं। टाइटल जो होता है हमें क्वेश्चन में दिया रहता है और इसके अंडर में क्या क्या डिस्क्रिप्शन रहता है वो आप लोग देख सकते हैं। कहीं पर कोई भी डाउट हो किसी भी स्लाइड में, किसी भी प्रेजेंटेशन में, प्लीज़ आप लोग कमेंट में ड्रॉप कीजिए, उसका रिप्लाई आपको ज़रूर मिलेगा। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, आठ स्टेप हैं PRACTICAL CLASSIFICATION के रंगनाथन जी के। इसे आप अगर सिंसियरली फॉलो करते हैं तो आप क्वेश्चंस को सॉल्व करने में एकदम आसानी से पहुंच सकते हैं उसके फाइनल आंसर तक। कोई भी स्टेप स्किप मत कीजिए, क्योंकि जब हम स्टेप्स में सॉल्यूशन देते हैं तो कोई भी गलती होने का चांस हमारा कम हो जाता है। तो समय वेस्ट ना करते हुए, वीडियो को छोटा रखते हुए हम लोग आज का एग्जाम्पल लेते हैं जो कि है origins of the copper deposits of Australia. आप किसी भी बैकग्राउंड के हो सकते हैं, as a librarian, as a professional, as a student. तो कुछ वर्ड्स हमको पता होने चाहिए कि जैसे कि अब इसमें हम स्टेप ज़ीरो पे आगे बढ़ेंगे। रॉ टाइटल, रॉ टाइटल होता है title given on the title page of the book. जैसा कि क्वेश्चन दिया हुआ है वही स्टेप ज़ीरो है, तो हमने उसको वैसा का वैसा लिख दिया है।
नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ें। स्टेप वन जो कि फुल टाइटल है, which expresses the subject content of the book. ये बहुत ही महत्वपूर्ण स्टेप है। कारण इसका ये है, यहीं से हम लोग मेन क्लास डिसाइड कर लेते हैं, इसीलिए बैकग्राउंड कुछ भी हो, जनरल नॉलेज जो है वो थोड़ा अच्छा रहना चाहिए। जैसे कि अब इस टाइटल की बात करें तो origins of the copper deposit of Australia, यहाँ पे देखिए जगह की बात हो रही है लेकिन कॉपर डिपॉजिट्स, तो हमको ये आइडिया लग जाना चाहिए कि कॉपर डिपॉजिट्स जो है हमारी मेन क्लास किस में पहुँचती है। तो देखिए इसमें लिखा हुआ है, ये जियोलॉजी को मैंने येलो कलर में किया है क्योंकि हम मान के चल रहे हैं कि जियोलॉजी में हमको इसका आंसर मिलने वाला है और मेन क्लास हम रखेंगे इसको जियोलॉजी के अंदर। बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरह। स्टेप टू जो है कर्नल टाइटल। इसमें क्या करना है हमें कि सारी ऑक्सिलरी टर्म्स जो हैं, प्रीपोजिशन, कंजक्शन और आर्टिकल्स है, वो टाइटल से हटा देनी है। तो आप देख पा रहे होंगे ऊपर कि टाइटल में ऑफ, द और ऑफ ये वर्ड हैं, तो उनको हम लोग हटा देंगे। तो कर्नल का वैसे शाब्दिक अर्थ होता है सेंट्रल या फिर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, किसी चीज़ का उसे कर्नल कहते हैं। तो आप देखिए इसमें से हटा दिया गया है origins comma copper deposits comma geology और ऑस्ट्रेलिया, इतने वर्ड्स हमने रखे हैं, बाकी कर्नल टाइटल के स्टेप में ऑक्सिलरी वर्ड्स को हटा दिया गया है। आगे बढ़ें स्टेप थ्री की तरफ, तो एनालाइज टाइटल मिलेगा हमें। एनालाइज टाइटल में हम क्या करते हैं, जो फंडामेंटल कैटेगरीज होती हैं क्वेश्चन की उसे हम फाइंड आउट करते हैं। तो इसमें देखेंगे हम, हमारे पास टाइटल है ओरिजिन्स को हमने ई दिया है, कॉपर डिपॉजिट को पी, जियोलॉजी मेन क्लास हो गई, ऑस्ट्रेलिया स्पेस। तो कन्फ्यूजन भी हो सकती है और आपको कि ओरिजिन को ई क्यों बनाया, कॉपर डिपॉजिट्स को पर्सनालिटी में क्यों रखा है। तो इसके दो आंसर हैं, एक तो आप प्रैक्टिस से समझ सकते हैं, आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा। दूसरा है आप रूल्स पार्ट में जब जाएंगे किसी भी मेन क्लास में तो उसमें उस मेन क्लास के हिसाब से जो टाइटल के वर्ड्स रहते हैं उसमें उसका डिक्लेरेशन रहता है कि ये इस चीज़ में आ सकता है। अभी उदाहरण के साथ आपको समझाएंगे। देखिए ये चैप्टर एच जियोलॉजी जो स्क्रीनशॉट आप देख पा रहे हैं ये पार्ट वन रूल से लिया गया है। तो जियोलॉजी मेन क्लास रहने वाली है। अब आप इसमें देखिए फेसेट पी के आगे लिखा है सब्सटेंस, सब्सटेंस मतलब कोई पदार्थ। तो हमारा यहाँ पे क्या है, कॉपर डिपॉजिट्स को हमने पी की तरह ट्रीट करना है इस क्वेश्चन में। और नेक्स्ट आप देखेंगे तो फंडामेंटल कैटेगरी जी के आगे लिखा है प्रॉब्लम। तो प्रॉब्लम में हम ओरिजिन्स को लेके चल रहे हैं, अगर ये वर्ड हमारा एनर्जी फेसेट में हमको मिलता है। तो स्टेप फोर हमारा आता है ट्रांसफॉर्म टाइटल। हम रीअरेंज कर देते हैं facet formula P M E S T की तरफ से जो अभी तक हमने वर्ड्स लिखे हैं। तो आप देख पा रहे होंगे हमने जियोलॉजी को आगे लिख दिया क्योंकि मेन क्लास सबसे पहले रहता है। उसके बाद आता है पी, पी में हमारा कॉपर डिपॉजिट रहेगा। एम, एम फंडामेंटल कैटेगरी नहीं है हमारे इस क्वेश्चन में। ई है तो हमने ई लिखा ओरिजिन्स, स्पेस है तो हमने ऑस्ट्रेलिया लिख दिया और टाइम कुछ भी नहीं है तो टाइम हमने छोड़ दिया है। तो हमने रीअरेंज कर लिया है, जिस प्रकार से हमें जब कोड मिलेगा तो हम इसी सीक्वेंस में लिखने वाले हैं।
नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ें तो टाइटल इन स्टैंडर्ड टर्म्स है। इस स्टेप में हम क्या करते हैं, कर्नल टर्म जो है स्टैंडर्ड टर्म गिवन है शेड्यूल में, उससे चेंज करते हैं। तो देखेंगे आप अगर जियोलॉजी कॉपर डिपॉजिट, तो हमने ओरिजिन्स को भी जेनेसिस लिख दिया है क्योंकि शेड्यूल में जेनेसिस वर्ड दिया हुआ है। ये कैसे मिला ये हम देखेंगे इस वीडियो को। जस्ट पहले मैंने सॉल्व किया क्वेश्चन को, फिर जो वर्ड जेनेसिस मिला है तो आप उसको डाल सकते हैं। जेनेसिस और ओरिजिन का एक ही मतलब होता है। तो आपका जो इंग्लिश है वो भी थोड़ा सा स्ट्रांग होना चाहिए, क्योंकि कई बार क्या होता है हम ओरिजिन ढूंढते रह जाएंगे, सपोज हमको नहीं पता है कि जेनेसिस का मतलब ही ओरिजिन है, तो हम लोग कहीं ना कहीं गलती कर बैठेंगे। अभी ये सारी चीज़ें आपके मन में जो भी डाउट है ये वीडियो को पूरा देखने के बाद सब क्लियर हो जाएगा। और दूसरी चीज़ ये है, कंप्लीट वीडियो देखें, स्किप ना करें। अब क्वेश्चन को शुरू करते हैं सॉल्यूशन पार्ट में। जैसे कि हम कोड अब जियोलॉजी का कैसे ढूंढेंगे, सबसे इजी पार्ट होता है page number 2.4 of colon classification book में जाएंगे तो हमको एच के सामने जियोलॉजी, जियोलॉजी लिखा हुआ मिलेगा। तो हमने क्या किया, मेन क्लास का कोड हमारा एच हो गया। नेक्स्ट है कि हम कॉपर डिपॉजिट वर्ड को ढूंढें कैसे इस किताब में। तो वर्ड को ढूंढने के लिए सबसे पहले हम जाएंगे part 2 schedules of classification, page number 2.53। कुछ ऐसा दिखता है पेज नंबर 2.53। इसमें आप देखिए चैप्टर एच है शेड्यूल्स का, जिसमें जियोलॉजी लिखा हुआ है। यहाँ पे हम जाते हैं मिनरोलॉजी, यहाँ पे कुछ कैनोनिकल डिविजन्स दिए गए हैं, यानी कि main main divisions geology chapter के। तो हम मिनरोलॉजी में ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो हम गए तो हमारा पी आस्पेक्ट में आ रहा था, पी फंडामेंटल कैटेगरी में कॉपर डिपॉजिट, इसलिए हमने मिनरोलॉजी के एच वन पी इसको मार्क किया हुआ। अभी हम फोकाई इन पी में ढूंढने की देखते हैं कि हमें मिलता है ये वर्ड कॉपर डिपॉजिट या नहीं। तो इसमें केवल यहाँ तक दिया हुआ है 9944 एगेट, देखेंगे आप 9 precious stone, 91 diamond, 92 ruby and sapphire. पर उसके पहले एक इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है, ऊपर ही देखिए आप, foci in P as in E chemistry and the following additional isolate. ये कहता है कि जो नीचे वर्ड्स लिखे हुए हैं ये सब 8-10, ये सारे अभी इसमें ऐड, ऐड हुए हैं और, और आपको ढूंढना है अगर मिनरोलॉजी में पी को तो एज इन ई केमिस्ट्री, यानी कि आप केमिस्ट्री में उस वर्ड को ढूंढिए, यानी कि कॉपर डिपॉजिट जो है कॉपर है उसको हमें केमिस्ट्री में जाके ढूंढना है। ये इंस्ट्रक्शंस के हिसाब से चलता है Colon classification. तो हमको नीचे तो नहीं मिला कॉपर 9 से लेकर nine nine four, nine nine four four तक अगेट। तो हम क्या करेंगे, अब जाएंगे ई में, ई शेड्यूल्स में जाएंगे जिसका पेज नंबर ऊपर लिखा है 2.56। तो वहाँ पे हम गए तो हमको ये स्क्रीनशॉट आपके सामने है, chapter E chemistry E P. तो इसमें हमने ढूंढा कि फोकाई इन पी, जैसे इंस्ट्रक्शन के हिसाब से हम चल रहे हैं तो फोकाई इन पी में हम गए तो हमको कॉपर मिला 113। अभी आपको समझ में आ जाएगा कि हम कॉपर डिपॉजिट का कोड कैसे बना रहे हैं।
तो इस स्लाइड में हम देख रहे हैं कि अब हम इसका रूल पार्ट भी, हमें कॉपर तो मिल गया है, लेकिन अब हम देखेंगे रूल्स पार्ट। तो रूल्स पार्ट का जो पेज नंबर है 1.80 एंड 1.81 पार्ट वन में है, या ये खोलेंगे तो इसमें आपको देखने को मिल रहा होगा H seven, the class H seven economic geology should be accommodate books on ore deposit underground water. ये सारी इंस्ट्रक्शन दी हैं कि अगर हम ओर डिपॉजिट से रिलेटेड कोई बुक लेते हैं तो उसको हमें एच सेवन कैटेगरी में डालना है। एच तो खैर जियोलॉजी हो गया, यानी सेवन वर्ड लगाना है। तो उस हिसाब से हम देखेंगे तो हमारा जो आंसर बन रहा है वो क्या बन जाएगा, कॉपर था वन वन थ्री, तो कॉपर डिपॉजिट हो गया, हमने सेवन वर्ड उसके आगे लगा दिया, यानी कॉपर उठाया केमिस्ट्री से हमने, लेकिन इंस्ट्रक्शंस रूल्स के इंस्ट्रक्शन के हिसाब से हमने सेवन लगाया, क्लास सेवन हो गया हमारा। तो सेवन वन वन थ्री हो गया हमारा कॉपर डिपॉजिट्स। अगला वर्ड है ओरिजिन्स या फिर जेनेसिस। तो उसके लिए हम गए फिर से पेज नंबर 2.53 में शेड्यूल जो है जियोलॉजी का, उसमें आप देखेंगे फोकाई इन ई। तो जेनेसिस जो है, ओरिजिन जो है हमने एनर्जी फोकाई में लिया है रूल के हिसाब से भी, उसमें नीचे जाते हैं तो वन सिक्स कोड हमें मिलता है जेनेसिस का। तो हमने कोड लिख लिया ओरिजिन या जेनेसिस। ये दो मैंने स्लैश मार्क के लिखा है आपको समझाने के लिए कि ओरिजिन का स्टैंडर्ड वर्ड जो है शेड्यूल्स में वो जेनेसिस लिखा हुआ है। तो वन सिक्स कोड बन गया हमारा। नेक्स्ट इसके आगे हम चलेंगे तो हमें ऑस्ट्रेलिया बहुत ईजी है इसका ढूंढना। हम जाते हैं स्पेस आइसोलेट में पेज नंबर, तो इसमें आप देख पा रहे होंगे 2.16 पेज नंबर में ऑस्ट्रेलिया, आठ के आगे ऑस्ट्रेलिया लिखा है, तो हमारा ऑस्ट्रेलिया का कोड हो जाएगा आठ। आगे बढ़ते हैं तो हमारा title in focal number step number six, तो इसमें देखेंगे replace the term by class number. जो भी शब्द थे जो उनके कोड मिले हैं, शब्दों को हटाकर हम कोड लिख देते हैं। तो उस हिसाब से देखें तो एच जो हमारा हो गया, एच था हमारा जियोलॉजी के लिए तो एच लिख दिया। पी में जो था हमारा copper deposit seven one one three लिख दिया। एम में कुछ है नहीं। एनर्जी के लिए हम वन सिक्स का इस्तेमाल करेंगे जो हमने ढूंढा अभी। स्पेस हमारा ऑस्ट्रेलिया आठ है और टाइम फैक्टर इसमें है ही नहीं। नेक्स्ट स्टेप फाइनल स्टेप है जो स्टेप सेवन क्लास नंबर। इसमें क्या करते हैं, सिंबल को हम इंडिकेटर डिजिट से रिप्लेस कर देते हैं। तो इंडिकेटर डिजिट रिप्लेस करने के बाद कोड बन गया H seven one one three. Main class और पी फंडामेंटल कैटेगरी साथ में लिखे जाते हैं, इसलिए साथ में लिख दिया। सिक्सटीन के पहले हमने लगा दिया है कॉलन, क्योंकि ये एनर्जी फंडामेंटल कैटेगरी है, उसका इंडिकेटर डिजिट होता है कॉलन, और स्पेस के लिए हम लोग डॉट का इस्तेमाल करते हैं। तो फाइनल आंसर हो गया H seven one one three colon one six dot eight. तो ये हमारा आंसर हो गया origins of the copper deposits of Australia. तो कुछ क्वेश्चंस हैं जस्ट आपकी प्रैक्टिस के लिए, आप इसे प्रैक्टिस कर सकते हैं। क्वेश्चन वन एक है आयरन ओर इन India और दूसरा है deposits of aluminium in Hungary. तो आप इनका सॉल्यूशन कमेंट में ज़रूर ड्रॉप करिए। सीखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और please subscribe, share, like and comment ज़रूर करिएगा इस वीडियो को। थैंक्स।